दोस्तों आज के इस क्लास में आप लोगों का स्वागत है। आज के इस क्लास में हम बात करेंगे hindi 100 marks के बारे में और यहाँ पे आज हम लोग गद्य खंड का चैप्टर नंबर 12 देख रहे हैं, जिस चैप्टर का नाम है तिरिछ। और ये तिरिछ पार्ट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, मजेदार है। आपको आ, मतलब यहाँ पे जो आपको सारांश बताएंगे, समरी बताएंगे, ये आपको एक्चुअली पढ़ने में भी अच्छा लगेगा और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट तो है ही। तो आप लोग ध्यान से देखिएगा, सब कुछ आपको इस वीडियो में समझ में आ जाएगी। नो डाउट आपको एक भी चीज इस चैप्टर से रिलेटेड डाउट नहीं रहने वाली है, ठीक है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे तिरिछ पाठ को लिखे कौन है और उनके उसके बाद हम लोग इस पाठ के तिरिछ पाठ के सारांश को बेहतरीन ढंग से देखेंगे कि आप किस प्रकार से अपने एग्जाम में, अगर आपके एग्जाम में बोला जाता है तिरिछ पाठ के सारांश को लिखे तो आप कैसे एग्जाम में लिखोगे, तो वो भी चीज हम लोग देखेंगे, ठीक है। निश्चिंत होकर देखिए, आराम से देखिए, मजेदार तरीके से देखेंगे। सबसे पहले देखिए अपना तिरिछ पाठ जो है इसको लिखे कौन है, तिरिछ पाठ को लिखे कौन है, तो इसको लिखे हैं उदय प्रकाश जी। कौन लिखे हैं? उदय प्रकाश जी इसको लिखे हैं। इनका जन्म कब हुआ है? इनका जन्म हुआ है 1 जनवरी 1952 को। कब हुआ है? 1 जनवरी 1952 को, याद रखिएगा। लेखक कौन आया थे तिरिछ का? उदय प्रकाश जी, ठीक है। उदय प्रकाश जी की यहाँ पे तस्वीर भी है, बहुत ही खूबसूरत भी है ये, और कहिए तो मतलब बहुत अच्छे लगते हैं, प्यारे लगते हैं, मुस्कुराता हुआ चेहरा। और यहाँ पे यही तिरिछ पाठ को लिखे हैं। इनका जन्म हुआ है 1 जनवरी 1952 को। जन्म स्थान जो है आ, मतलब आ, इनका कहाँ पे है, मतलब इनका जन्म 1 जनवरी 1952 को तो हुआ है, लेकिन कहाँ पे, तो गांव है सीतापुर, जो कि पड़ता है छत्तीसगढ़ अंचल में, ठीक है। और आ, <coughs> वही अगर बात करें जिला कौन सा है, शहडोल है, जो कि मध्य प्रदेश में आता है। मध्य प्रदेश कहाँ पे है? भारत में। भारत कहाँ है? पृथ्वी पर। पृथ्वी कहाँ है? ब्रह्मांड में। तो इस तरीके से आप जितना भी डिटेल में लिखना है लिख सकते हो। फिलहाल तो यहाँ पे सीधा याद रखो कि इनका जन्म स्थान कौन सा है, जिला गांव सीतापुर है, जो कि जिला शहडोल में आता है, और शहडोल कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में, और मध्य प्रदेश भारत में, ठीक है। तो ये यहाँ पे हो जाती है। इनके बारे में तिरिछ पाठ को कौन लिखे हैं, तो उदय प्रकाश जी। उदय प्रकाश का जन्म 1 जनवरी 1952 को शहडोल जिला में हुआ था, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ पे सारांश देखना स्टार्ट करते हैं। भाई साहब यहीं से मेन आपका चैप्टर स्टार्ट होता है, ठीक है। अभी से आपका पूरा ध्यान कंसंट्रेट यहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है। अच्छे से देखिएगा, अच्छे से समझिएगा, सब आपका क्लियर हो जाएगी। चलो स्टार्ट करते हैं। तिरिछ कहानी का केंद्रीय भाव लेखक के पिताजी से संबंधित है। आपके एग्जाम में अगर पूछ दिया जाए कि तिरिछ कहानी का केंद्रीय भाव किससे संबंधित है, तिरिछ कहानी का केंद्रीय भाव किससे संबंधित है, याद रखिएगा तिरिछ कहानी का केंद्रीय भाव लेखक के पिताजी, लेखक के पिताजी, लेखक के पिताजी, लेखक के पिताजी से संबंधित है, ठीक है। और यहाँ पे तिरिछ क्या है, तिरिछ पाठ ये क्या है, ये एक कहानी है। ये क्या है, एक कहानी है। तिरिछ क्या है, एक कहानी है, याद रखोगे। तिरिछ कहानी का केंद्रीय भाव लेखक के पिताजी से संबंधित है। इसका संबंध लेखक के सपने से भी है। इसका संबंध किससे है, लेखक के सपने से भी है। इसके अतिरिक्त शहर के प्रति जो जन्मजात भय, शहर के प्रति जो जन्मजात जन्मजात भय होता है, उसकी विवेचना भी इस कहानी में की गई है। गांव एवं शहर की जीवन शैली का इनमें तुलनात्मक अध्ययन अध्ययन जो है अत्यंत सफलतापूर्वक किया गया है कि गांव और शहर में क्या मतलब अंतर होता है, इसको भी बहुत अच्छे से यहाँ पे व्यक्त किए हैं। साथ ही साथ गांव की सादगी, गांव की सादगी जो लहराती हुई फसलें होती है, जो सादगी होती है, तथा शहर की कृत्रिम आचरण, शहर में लोग बनावटी होते हैं, है कि नहीं है? ये है, फैक्ट है। शहर में लोग एक दूसरे से बस फॉर्मेलिटी के लिए मतलब एक तरीके से रिलेशन रखते हैं। वही चीज़ है कि गांव की सादगी और शहर के कृत्रिम आचरण इसमें प्रति इसमें जो है प्रतिबिंबित होता है, बहुत अच्छे से यहाँ पे दर्शाए हैं। लेखक के पिताजी जो 55 साल के हैं, लेखक के पिताजी कितने साल के हैं याद रखिएगा, 55 साल के। लेखक के पिताजी कितने साल के? 55 साल के हैं। 55 साल के वयोवृद्ध व्यक्ति हैं, ठीक है। उनकी विशिष्ट जीवन शैली है, उनकी विशिष्ट एक जीवन शैली है। तो यहाँ पे ये हुई। आगे चलिए, इसमें क्या लिखना है आपको, वह मितभाषी, वह मितभाषी मतलब मितभाषी कहने का मतलब क्या हुआ, कम तथा आवश्यकता अनुसार बोलने वाला, ठीक है। वह मितभाषी है और उनका कम बोलना, हमेशा मुंह में तंबाकू का भरा रहना भी है। <laughs> कहिए तो यहाँ पे कम बोलते हैं उनकी मतलब ये आ, मतलब खूबी नहीं है, बल्कि वो तंबाकू मुंह में रखे रहते हैं, तो ये बात है, ठीक ना। मतलब इनके पीछे राज समझ रहे हो, मतलब एकदम मितभाषी हैं, कम बोलने वाले हैं, लेकिन उसके पीछे वजह भी है, मतलब तंबाकू से उनका मुंह भरा रहता है। बच्चे उनका आदर करते थे, देखो कम जो बोलता है ना उसका लोग अक्सर आदर करते हैं, आप देखे होंगे। तथा उसकी कम बोलने की आदत के कारण सहमे भी रहते थे, डरे भी रहते थे, क्योंकि उसके उनसे अच्छे से घुला मिला नहीं रहता है ना। जो आदमी कम बोलता है उसके बारे में आप नहीं जान पाते हो। आप पहला चैप्टर में बातचीत में क्या पढ़े हो कि बातचीत से क्या होता है, आप दूसरे व्यक्ति के बारे में जान सकते हो, ठीक है, कि वो व्यक्ति का स्वभाव कैसा है, है ना। तो वो चीज़ आप समझे थे और वही चीज़ यहाँ पे बोला गया है कि बच्चे उनका आदर करते थे तथा उनसे उनकी कम बोलने के की आदत के कारण सहमे भी रहते थे, डरे भी रहते थे, क्योंकि पता नहीं था बच्चों को कैसा वो उनका व्यवहार है, क्या है, तो इसलिए सहमे भी डरे डरे रहते थे। घर की आर्थिक स्थिति संतोषजनक नहीं थी, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी। एक दिन शाम को जब वे टहलने निकले तो एक विषैले जंतु, एक विषैले जंतु तिरिछ ने, कौन, जब वो शाम को टहलने निकले तो एक विषैले जंतु तिरिछ ने उन्हें काट लिया, ठीक है। उनका उस उसका भी सांप की तरह जहरीला तथा प्राण घातक होता है। तिरिछ का जो है ना, तिरिछ एक बहुत ही जहरीला जानवर हो, जंतु होता है जिसका भी सांप की तरह जहरीला तथा प्राण घातक होता है, जो जान भी ले सकता है। आगे देखिए इसमें कैसे लिखेंगे सारांश को। आगे, रात में झाड़ फूक तथा इलाज चला, ठीक है। तिरिछ काट लिया, बहुत ही जहरीला जंतु था, ठीक है। और रात में क्या हुआ कि लेखक के पिताजी का क्या हुआ, रात में झाड़ फूक और इलाज चला। दूसरे दिन सुबह उन्हें शहर की कचहरी में मुकदमे की तारीख के क्रम में जाना था। मतलब एक तो शाम में क्या हुआ, तिरिछ काट लिया और उसके बाद पूरा रात यहाँ पे क्या चला, झाड़ फूक इलाज ये सब चलता रहा, ठीक है। और सुबह सुबह इनको कचहरी जाना था क्योंकि इनका तारीख जो है मुकदमे का तारीख के क्रम में जाना था। घर से वे गांव के ही ट्रैक्टर पर सवार होकर शहर को रवाना हुए। गांव से वो मतलब शहर के लिए जो ट्रैक्टर जा रही थी उसी पे ट्रैक्टर पे बैठ के वो रवाना हुए। वे तिरिछ द्वारा काटे जाने की घटना का वर्णन ट्रैक्टर पर सवार अन्य लोगों से भी करते हैं कि तिरिछ काट लिया है हमको, ये वो सारा फलाना ढिमकाना सारा चीज मतलब उस ट्रैक्टर पे बैठे सभी लोग के साथ वो चर्चा करते हैं, है ना। तो यहाँ पे ये हो गई। उसके बाद देखो आगे देखो यहाँ पे क्या है, ट्रैक्टर पर सवार उनके सहयात्री पंडित राम अवतार। कौन? आ, ट्रैक्टर पर सवार उनके सहयात्री कौन? पंडित राम अवतार। याद रखिएगा पंडित राम अवतार क्या थे? वो एक ज्योतिषी के अलावा वैद्य भी थे। याद रखिएगा पंडित राम अवतार क्या थे? ज्योतिषी के अलावा एक वैद्य भी थे, ठीक है। उन्होंने रास्ते में ट्रैक्टर रोककर उनका क्या किया? उपचार किया, <laughs> क्योंकि तबीयत बिगड़ गई थी रास्ते में। तो उन्होंने क्या किया, वो तो एक ज्योतिषी थे ही, साथ ही साथ वैद्य भी थे, ठीक है, डॉक्टर भी थे। तो उन्होंने रास्ते में ट्रैक्टर को रोककर और उपचार किया उनका। उसके बाद आगे देखिए, धतूरे के बीज को पीसकर उबालकर काढ़ा बनाकर उन्हें पिलाया गया। ट्रैक्टर आगे बढ़ा और शहर पहुंचकर लेखक के पिताजी ट्रैक्टर से उतरकर कचहरी के लिए रवाना हुए। यह समाचार पंडित राम अवतार जी ने गांव आकर बताया कि मतलब आ, <coughs> क्योंकि वे आ, मतलब लेखक के बाबूजी जो हैं शाम को घर नहीं लौटे थे। <coughs> तो मतलब शाम को एक्चुअली क्या हुआ था, लेखक के पिताजी घर नहीं लौटे, शहर को वो गए थे ट्रैक्टर पर बैठ के, वो घर तो नहीं लौटे। तो पंडित राम अवतार जी जो थे ना, मतलब वो इनको बताते हैं कि गांव ट्रैक्टर से उतर के वो एक कचहरी के लिए रवाना हुए थे। तो ऐसा पंडित राम अवतार जी बताते हैं उसके घर वाले लोगों को। विभिन्न स्रोतों से उनके विषय में निम्नांकित जानकारी प्राप्त हुई। बहुत सारे स्रोत से उसके बारे में, उन मतलब लेखक के पिताजी के बारे में जानकारी इकट्ठा करने लगे सब लोग कि आखिर क्यों नहीं आए, तो उसके बारे में जानकारी प्राप्त हुई। ट्रैक्टर से उतरते समय उनके सिर में चक्कर आ गया, आ रहा था तथा कंठ सूख रहा था, ठीक है, सूख रहा था। गांव के मास्टर नंदलाल जो उनके साथ थे उन्होंने बताया, उन्होंने गांव के आ, मतलब मास्टर जो है नंदलाल जी जो उनके साथ ही थे, वो बताते हैं कि ट्रैक्टर से उतरते समय उनके सिर में चक्कर आ गया, आ रहा था और कंठ भी सूख रहा था, ठीक है। और इस बीच वे स्टेट बैंक की देशबंधु मार्ग स्थित शाखा सर्किट हाउस के निकट वाले थाने में गए, मतलब ये जगह का नाम है, इस जगह पे गए और उक्त स्थान पर उन्हें अपराधी प्रवृत्ति तथा असामाजिक तत्व समझकर काफी पिटाई की गई। वे लहूलुहान हो गए। अंत में वो इरा, इतरा क्या है, इतवारी कॉलोनी गए। अंत में वो कहाँ गए? इतवारी कॉलोनी गए। वहां उनको कहते सुना गया कि मैं Ram Swarat Prasad, ex school head master and village head of Gram Vakeli. तो मतलब ये जो है, मतलब लेखक के पिताजी बोलते हैं कि मैं Ram Swarat Prasad, ex school head master and village head of Gram Vakeli, ठीक है, वकेली। तो यहाँ पे लास्ट ये शब्द उनको सुनते हुए मतलब सुना गया, ठीक है, बोलते हुए सुना गया। और आगे देखिए आगे कैसे लिखना है। किंतु वहां उन्हें पागल समझकर कॉलोनी में छोटे छोटे जो है लड़कों ने उन पर पत्थर बरसाने लगे और सभी कसर निकाल दी, सभी कसर निकाल दी। सब लोग उसको क्या कर, मतलब पागल समझ के मतलब एकदम पथराव वगैरह करने लगे। उनका सारा शरीर लहूलुहान हो गया।
घिसते पिटते लगभग शाम छह बजे सिविल लाइंस की सड़क की पटरियों पर बनी मोचियों की दुकान में वे गणेशवा मोची की दुकान के अंदर चले गए। ठीक है, गणेशवा मोची उनके मतलब जान पहचान के ही था, तो गणेशवा मोची के दुकान पे वो चले गए। गणेशवा मोची उनके बगल के गांव का रहने वाला था। ठीक है, बगल के गांव का रहने वाला था, जान पहचान का ही था। आ, उसने उन्हें पहचाना, उसने उसे पहचान लिया और आ, कुछ ही देर में उनकी मृत्यु हो गई और लेखक के पिताजी की मृत्यु हो जाती है कुछ ही देर में। ठीक है, ये जानकारी प्राप्त होती है। इस प्रकार इस कहानी के द्वारा, इस प्रकार इस कहानी के द्वारा लेखक ने लेखक ने सांकेतिक भाषा शैली में आधुनिक शहरों में पसर रही विकृतियों एवं विसंगतियों पर कटाक्ष किया है कि मतलब लेखक के पिताजी को एक तरीके से देखो तो मतलब बहुत सारा पत्थर बरसाया गया, पागल समझ के पीटा गया, ये सारा चीज़ वो सारा चीज़, मतलब कितना कष्ट हुआ उनको शहर में जाने के बाद और उनकी मृत्यु हो जाती है। दूषित मानसिकता से ग्रसित शहरी जीवन शैली तिरिछ की ही तरह भयानक तथा विषैली हो गई है। जैसे तिरिछ जहरीला और बहुत ही खतरनाक है, वैसे ही शहर का जीवन शैली ना तिरिछ की तरह भयानक और विषैली हो गई। वास्तविकता की तरह तह में गए बगैर हम दरिंदगी तथा अमानवीय कृत्यों पर उतर आते हैं कि जैसे पत्थर बरसाने लगे, पागल समझ के लोग उससे मारने लगे, अमानवीय तत्व समझ के। तो ये सारा चीज बिना किसी तह तक, मतलब वास्तविकता के तह तक गए बगैर कि हम लोग सही चीज जान भी नहीं रहे हैं और दरिंदगी और अमानवीय कृत्यों पर उतर आते हैं। ठीक है, तो इसको यहाँ पे कटाक्ष बहुत अच्छे से यहाँ पे किए हैं उदय प्रकाश जी। आगे यहाँ पे है लेखक का मंतव्य। मंतव्य का मतलब उद्देश्य। लेखक का उद्देश्य जो है निम्नांकित पंक्तियों पंक्तियों से स्पष्ट हो जाता है कि इस समय पिताजी को कोई दर्द महसूस नहीं हो रहा होगा। इस समय पिताजी को कोई दर्द महसूस नहीं हो रहा होगा, क्योंकि वे अच्छी तरह से पूरी तार्किकता तार्किकता और गहराई के साथ विश्वास करने लगे होंगे कि सब सपना है, सब सपना है, और जैसे ही वो जागेंगे सब कुछ ठीक हो जाएगा। लेखक पुनः कहता है कि इसके पीछे पहली वजह तो यही थी कि उन्हें यह अच्छी तरह से पता था कि वे सब सपने के भीतर जा रहे हैं और इससे किसी को कोई चोट नहीं आएगी। ठीक है, वो सपना देख रहे थे बेसिकली ऐसा ऐसा। इससे कहानी में इस कहा इससे कहानी में लेखक का संदेश जो है स्पष्ट परिलक्षित होता है कि वो एक्चुअली में शहर के बारे में या फिर गांव के बारे में क्या बतलाना चाहते हैं। ये बहुत ही प्यार से, बहुत ही अच्छे से यहाँ पे लेखक ने दर्शाया है और मुझे लगता है कि आपको भी अच्छा लगा होगा ये कहानी, ये जो तिरिछ कहानी है जो आ, मतलब उदय प्रकाश जी इतने प्यार से, इतने अच्छे से, इतने यहाँ पे जो तथ्य है, जो सही चीज़ है उसको यहाँ पे लिखे हैं। और एक आ, मतलब एक ये है कि मानव के अंदर ऐसा मतलब जागरूकता पैदा करने की कोशिश की है कि हर चीज की पहले वास्तविकता जानना चाहिए कि असल बात उसकी क्या है। असल बात जाने बिना कोई भी स्टेप नहीं लेनी चाहिए। तो यही चीज होती है। तो आपको हर चीज अच्छे से देखना होगा। ये चैप्टर आपका क्लियर हो गया है ना, तो जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगी ऑलमोस्ट आप बना लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, कहीं से कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। बना के देखिएगा। और फिर शाम में, आज शाम में इसका टेस्ट है ही, तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है आप लोग को। सब्सक्राइब नहीं किए हैं ना, नहीं किए हैं, कर लीजिए, अभी कर लीजिए तो, और सब्सक्राइब कर लेंगे तो बेल आइकन भी ऑन कर लीजिएगा। शाम में क्लासेस है, लाइव क्लासेस, ठीक है, तो लाइव में आपको अटेंड करना है और टेस्ट निश्चित रूप से देना है कि देखिएगा इस चैप्टर से कितने भी क्वेश्चंस आप बना सकते हैं, तो ये शाम में आपकी टेस्ट भी हो जाएगी, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। और कैसे हम आपको समझा पाए, कैसा लगा क्लासेस, ये सब आप नीचे कमेंट करके बताइए, या फिर कुछ भी और सजेशंस, कुछ भी डाउट, तो आप वो चीज़ बताइए, हम उसको निश्चित रूप से हम सॉल्व कर देंगे, ठीक है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है। तो आज के इस क्लास में बस इतना ही रखते हैं, मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए bye bye, tata, all the best.